यह आपको जेई एडवांस 2017 में पूछा गया एक क्वेशन है क्वेशन को अगर आप समझने का कोशिस करें आपको यह काड़ा कि वीच अपतर फोलोईं यानि नीचे जो आपको एक्जांपल में दिये गया है मैट्रिक्स तो कहाड़ा कि यह कौन सा ऐसा मैट्रिक्स है जो किसी दूसरे मैट्रिक्स का स्क्वाइर नहीं किसी दूसरे मैट्रिक्स को मनले अगर किसी दो मैट्रिक्स को आप मल्टिप्लाइ करते हैं तो मल्टिप्लाइ करने पर जो मैट्रिक्स मिलता है तो ही बुल रहा है कि ऐसा कौन तरह आपको matrix दिख रहा है जो दो matrix का multiplication हो सकता है तो दो matrix के multiplication का यह मतलब होता है कि मौनले यह एक matrix है B और एक matrix है C तो B into C जो है वो A है तो determinants अगर लेते हैं तो B का determinants into C का determinants वो एक इटेटमांस के बढ़ावार होना चाहिए यानि दो matrix को अगर हम लोग multiply करके तीसरा matrix ले आ रहे हैं तो इस दोनों matrix का determinants का multiplication होगा वो तीसरे के बड़ाबर हो जाएगा जैसा आप square ही करते हैं आप कहते हैं कि A into AB है इसका यह मतलब हो गया कि A का determinants into A का determinants is equal to B का determinants हो जाएगा यानि B का determinants जो है वो A का determinants के square के बड़ाबर हो जाएगा तो सबसे पहले यह देखिए कि positive संख्या का square positive संख्या होता है लेकिन क्या negative संख्या का square negative होता है क्या negative संख्या का square भी positive हो जाता है तो सबसे पढ़े आप यह देखिए कि इस चाड़ों में डियान से अगर याद हूँ तो डियागोनल में जो एलिमेंट है उसको हम लोग मल्टिप्ला करते हैं तो इसका डियागोनल हो जाएगा आपको मैनश वन हुआ तो यह जो मैनश वन हुआ और कह रहें कि यह किसी मैट्रिक्स के स्क्वाइर के यह बड़ावर है इसका मतलब हो गया कि किसी मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनांस आया होगा उसको स्क्वाइर करेंगे तो मैनश वन आएगा आपको अब यह सोचना है कि किस संख्या के स्क्वाइ है नहीं है इसका डिर्म नाम्स कितना हो जाएगा इसको multiply करेंगे almost minus 1 आएगा इसका मतब यह भी किसी का square नहीं हो सकता है क्योंकि अगर square करेंगे तो minus 1 आएगा कहां से यह देखिए तो यह अगर आप इसको करते हैं तो यह one होगा तो यह हो सकता है अगर आप इसका डिर्म नाम्स खुद one हो और उसको one से multiply करेंगे तो आपको बना सकता है या minus one हो और minus one को minus one से multiply करें तो बना सकता है अगर आप इसको इसका डिर्म नाम्स निकालते हैं तो almost यह भी कितना आएगा यह भी आपको बना जाएगा यानि यह भी किसी का square हो सकता है यानि C और D किसी का square हो सकता है लेकिन ये A और B जो आप देख रहे हैं ये किसी का square नहीं होगा आपका जो correct option हो जाएगा वो A और B दोनों होगा यानि ये more than one option बला ये question था और इतना easy question था तुरा सा concept based था जिसे आप आसानी से sense के साथ इसको आप बना सकते थे इसे आप note कर लिए ये question है आपको board पे जो J में 2015 पुछा गया question है question क्या है कि एक matrix आपको दे रखा है 1 2 2 2 2 1-2 A 2 B और करा ये matrix इस तरह से है जो कि A A transpose is equal to 9 I के equal है जहां I आपको unit matrix होता है और obviously इस I का जो order होगा वो I 3 ही होगा क्योंकि equality मिना 3 by 3 के तो संबब है नहीं क्योंकि A का order आपको 3 by 3 है तो सबसे पहले हमें क्या करना है A और A transpose को multiply करना पड़ेगा तो सबसे पहले जब इसका हम लोग solution देखे हैं तो A और A transpose को अगर multiply करें A means हो गया 1 2 2 2 1 minus 2 और यह A 2 B हो जाएगा इसे हमें इसके transpose के साथ multiply करना इसका first row first column बन जाएगा इसका जो second row है वो second column बनेगा और इसका third row जो है वो third column बन जाएगा इस तरीका से अगर इसे हम multiply करें तो यह आपको हो जाएगा 1 plus 4 plus 4 तो यह 1 plus 4 plus 4 9 हो जाएगा सकेंड अगर देखें तो यह 2 यह 2 4 minus 4 तो यह 0 होगा थर्ड को अगर देखें तो यह आपको A यह 4 और यह आपको बगल में 2 भी हो जाएगा सकेंड रोग अगर आप देखें 2 into 1 2 यह 2 यह minus 4 हो गया तो यह 0 होगा तो को आप 2 से करें 4 यह 1 और यह भी 4 हो गया तो यह 9 होगा और जब third column करते हैं तो यह आपको 2 A यह आपको third column के साथ कर रहे हैं तो यह आपको 2 होगा और इसको जब करते हैं तो यह minus 2 भी हो जाएगा 3rd row अगर चलते हैं तो यह आपको a प्लस 4 प्लस 2 भी होगा 2nd column अगर चलते हैं तो 2a प्लस 2 मैनस 2 भी होगा 3rd column अगर चलते हैं तो a square प्लस 4 प्लस b square हो जाएगा और यह टर्म किसके equal है? 9i के equal है इसका मतब यह जो है आपको 900, 090 और 009 के equal होगा तो किसी भी इस 3 में से, मतलब इधर के elements में से किसी भी 2 को आप equal करके equation मना सकते हैं माले यह इसी को पकर लिए 0 के तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि a प्लस 4 प्लस 2 भी आपको 0 होगा यानि a प्लस 2 भी का value कितना हो जाएगा? मैनस 4 यह आपको first equation होगा second equation अगर यहाँ से लेते हैं कि 2a प्लस 2 मैनस 2b अगर 0 है तो यहाँ से आपको 2a मैनस 2b is equal to minus 2 होगा इसको second माल लिजिए दोनों को अगर आप solve करते हैं अगर add करते हैं दोनों equation को from first plus second क्या हो जाएगा? यह 2b और यह 2b cancel हो जाएगा तो यह आपको 3a is equal to minus 6 यहाँ से आपको a का value क्या हो जाएगा? minus 2 अब देखिए minus 2 अगर options में option में minus 2 यहाँ और यहाँ दो जगा चलि भी भी निकलना पड़ेगा तो a का value अगर इसमें डालने तो b निकल जाएगा तो from first अगर देखिए तो यह आपको हो जाएगा 2b is equal to minus 4 minus a यहाँ एका value अगर minus 2 इसमें डालते हैं तो यह आपको minus 4 plus 2 हो जाएगा minus 2 हो जाएगा जानि b अगर निकालेंगे तो b का value minus 1 हो जाएगा इसका मतब minus 2 minus 1 जो है यह आपको correct answer होगा minus 2 minus 1 यानि कि it means इसका b जो है यह correct option हो जाएगा इसे आप लोग note कर लिए कोस्तान आपका यह है कि a is an 3 by 3 non singular matrix यह matrix है जो 3 row 3 column का है 3 by 3 का यह matrix है कि इस तरह से तो आपको 2 condition दिया हुआ है एक condition यह दिया हुआ है और दूसरा condition आपको यह दिया हुआ है इन दोनों ही condition के आधार पर बोल रहा है अगर यह दोनों condition दिया हुआ है तो आपको यह पूछ रहा है कि b और b का transpose जो है वो क्या होगा तो सबसे बड़ी बात है कि आपको b दिया हुआ है तो सबसेपने अगर b दिया हुआ है अगर इसका solution part हम देखें तो b और b transpose अगर निकालना चाहते हैं तो b आपको है a inverse a transpose तो यह आपको b हो गया और b का transpose अगर कर रहा है मतलब हुआ कि a inverse a transpose का हमें transpose लेना है क्योंकि b का transpose हमें चाहिए और B आपको दिया हुआ है A inverse A transpose का transpose तो properties हम लोगों ने क्या पढ़ा है transpose का properties हम लोगों ने पढ़ा है कि multiplication का अगर transpose लेते हैं तो वो reverse order में बाहर निकलता मतब यह transpose का transpose पहले आएगा और फिर A inverse का transpose बाद में जाएगा यह चीज़ आपको मिलेगा A transpose का transpose पहले और A inverse का transpose बाद में जाएगा यह आपको A inverse A transpose है ही यहाँ double transpose अगर हो तो हम लोग पढ़े हैं कि double transpose कैंसी लोग करके A पच जाएगा और यहाँ पर जो यह आप देख रहे हैं यह A inverse का transpose यहाँ पर रहेगा ही A inverse का transpose यहाँ पर अगर यहाँ पर इस बीच वाले दोनों को हम एक साथ रखें यानि A inverse A transpose into A को एक साथ रखें और यह जो term आप देख रहे हैं यह भी एक property है कि inverse का transpose लें या transpose का inverse लें कोई effect नहीं पड़ता है inverse का transpose लें या transpose का inverse लें कोई effect नहीं पड़ता है तो A transpose A अगर देखें तो A transpose A का value किसके बड़ाबर है यहां से इसका value हम put करें कि A transpose है और बाकी को अगर हम repeat कर लें यह कहां से डाले हैं according to question डाले हैं अब अगर इस first part को इसके साथ हम attach कर लें यानि कि A transpose A हुआ और इस second part जो आप देख रहे हैं A transpose into A transpose का inverse यहां पड़ है यह आपको A transpose और यह A transpose का inverse यह एक साथ हो गया और यहां पड़ यह A inverse है यहां आपको A inverse into A एक साथ कर लिए किसे भी matrix को उसके inverse से multiply करेंगे तो क्या होता है unit matrix होता है किसे भी matrix को उसके inverse से multiply करेंगे क्या होता है unit matrix होता है और i को अगर i से multiply करेंगे तो almost i ही होगा इसका मतलब हो गया इसका answer आपको हो जाएगा d तो इसे आप लोग note करिए पहले बचो ये matrix का अगला question है जो कि j means 2016 में पूछा गया question है और ये question है कि आपको matrix दिया हुआ है P और एक matrix दिया हुआ है A और ये Q आपको दिया हुआ है P A P transpose करके आपको पूछ रहा है कि P transpose Q पे power 2015 और P का जो product है वो इसमें से क्या होगा सबसे बड़ी बात है कि आप Q देखें Q क्या है P A P transpose है और यहां पर Q पे क्या आप देख रहे है पावर है 2015 तो सबसे बड़ी बात है कि पहले उसका nature तो पता कर लें क्या खिर क्या है वो तो सबसे पहले P अगर यहां पर आप देखें यह P अगर देखें रूट 3 बाइ 2 यह 1 बाइ 2 है यह मैनस 1 बाइ 2 है और रूट 3 बाइ 2 है आप अगर इसके ट्रांस्पोज को देखें तो ट्रांस्पोज अगर निकालना चाहते हैं इसका ट्रांस्पोज क्या होगा इसका फस्ट रो फस्ट कॉलम होगा रूट 3 बाइ 2 बाइ 2 होगा और सकेंड रो सकेंड कॉलम होगा यह मैनस हाफ हो जाएगा और यह रूट 3 निकालेंगे इसका, इधर से गर multiply करें, तो यह आपको 3 by 4 होगा, minus, यह minus 1 by 4 इसको plus 1 by 4 कर देगा, यानि कि 4 by 4 यह almost 1 हो जागा, जो कि 0 के equal नहीं है, यानि इसका इनवर्स निकाल सकते हैं, और 3 नवर्स का formula क्या होता है, तो इनवर्स का formula होता है, adjoint P by determinants P, determinants P का value 1 है, और adjoint निकालने के लिए आपको आता है, कि main diagonal के element को अगर reverse करें, तो यह आपको root 3 by 2, root 3 by 2 होगा, और इसका अगर sign change कर लें, तो यह minus half होगा, और यह plus half होगा, इस तरह से आपको यह P inverse मिला, और इसको जरा गौर से देखिए दिए क्या है, यह आपको P transpose है, और इसमें और इसमें क्या difference है, कोई difference नहीं है, यह आप कह सकते हैं कि यह P transpose जो है, वो P inverse के equal है, अब यह मामला हो गया कि वो जो Q दिया हुआ है, according to question आपको क्या दे रखा है, कि Q जो है वो P A P transpose है, आप यह कह सकते हैं, यह P A P inverse है, आप यह कह सकते हैं, कि P A P inverse है Q, अब है कि Q पे power आपको क्या दे दिया है, 2015, जब भी matrix पे कोई बड़ा संख्या आपको power में है, तो सबसे पहले आपको उसके square और cube के बारे में पता लग क्या है, और फिर उसी अधार पर क्या करते हैं, हम लोग आग एकर काम कर लेते हैं, सबसे पहले यहां क्या करते हैं, हम लोग Q square निकालने का कोसिस करते हैं, तो Q square निकालने का क्या मतलब हो गया, कि P A P inverse का square हो, और इसके square का मतलब यह हुआ, कि P A P inverse को हमें दो वालिक ना प इसको दो बार लिखिए या तो इसके साथ या इसके साथ अधर बीच में i into a and i into a बगल में i into a होगा यी यानिकि ये pa Companies एक क्यूब क trabalh होे ही निकालते हैं तो १। हम क्यूब का क्यूब कर निकालेंगे इस जगह पर क्यूब आ जाएगा इसके दिख्यने कि क्यूब करेंगे बट्या चमा टो एक प्यूबWow प्लेस काते हैं तो आपको क्या मिलेगा आपको मिलेगा यह कि प्रांस्पोज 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 प प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर यहां पर अब यहां से आप अंधाजा लगें अगर A दिया हुआ है A पर पावर 2015 तो क्या करना पड़ेगा? फिर वहीं पीछे बला हुआ A square निकालगे A Q निकाल है वहां से निचर पता करी तब यहां क्या करते हैं हम लोग A SQUARER निकालते हैं पाल्य, थिये A into a होगा, A into a का क्या मतलब हो गया, 1,1,0,1 को हम 1,1,0,1 से Monthly करेंगे, तो कितना हो जाएगा ये, ये 1,1 को करेंगे, इसके साथ तो ये 1 होगा, इसको करेंगे, सेकेंड के साथ 1,2 को करेंगे, इसके साथ तो कितना होगा, 0 होगा इसको करेंगे इसके साथ तो यह 1 हो जाएगा तो यह स्क्वार किया क्या हो गया यह देखिए ए में यह 100 है तो यह 100 है ही स्क्वार किया तो उपर में स्क्वार किया क्यू अगर करेंगे तो वहां 3 हो जाएगा इसका यह मतलब हो गया कि ये पे जितना power होगा वो power कहां चला जाएगा इस दगा पे चला जाएगा इसके आधार पर हम कहा सकते हैं कि ये पर power 2015 जो है ये आपको 1 2015 0 और 1 हो जाएगा इस तरीका से ये तो 1 2015 0 1 इस तरह से आपको ये answer जो है आपको बी answer आपको हो जाएगा तो थोरा से आपको calculation करना पड़ेगा कभी कभी लेकिन आप इसके अंदर ही इसको फासली बना सकते हैं अगर concept clear हो गया तो जंप करना असान हो जाएगा इससे आप रिमोट कर लीजिए